नेहरू सीरीज़ पे हमसे बातचीत करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद है श्री Rajeev Bhargava ji. Bhargava ji Centre for the Studies of Developing Societies के डायरेक्टर रह चुके हैं और सेंटर के ही इंस्टीट्यूट ऑफ इंडियन थॉट्स के डायरेक्टर है। आइए उनसे जानते हैं कि नेहरू के Secularism के बारे में उनका क्या कहना है। तो भार्गव जी, हमें ये बताइए कि Nehruvian Secularism है क्या चीज़?
देखिए, संक्षिप्त में तीन चार चीज़ें हैं जो कि नेहरू के Secularism से जुड़ी हुई हैं। पहला ये कि जो भी हमारा स्टेट है वो किसी भी रिलीजन से बिल्कुल जुड़ा हुआ ना हो, किसी से भी। आ, हर रिलीजन से एक फासला रखे। आ, ये ज़रूरत नहीं है कि बिल्कुल अलग हो जाए। भारत के अंदर एक, मैं बोलता हूँ, उसूली फासला स्टेट को रखना चाहिए रिलीजन से। दूसरी बात ये कि नेहरू जी ने रिलीजन का, वो रिलीजन शब्द से खुश नहीं थे, वो सेकुलर शब्द से भी खुद खुश नहीं थे, पर रिलीजन उनको लगता था कि रिलीजन के दो अर्थ हैं। एक है कि वो चीज़ जो हमें गहराई से, जो आप, आपके अंदर जितनी आपकी अंतरात्मा है उसको उभार के लाती है, हाँ, जितनी भी हमारी, वो हमें सबसे ऊपर जो चीज़ है उससे मिलाती है और जो सबसे भीतर चीज़ है उससे मिलाती है। आप अपने सबसे भीतर और सबसे ऊपर की चीज़ को बिना किसी गॉड में बिलीव करे हुए भी पा सकते हैं, गॉड्स एंड गॉडेसेस में बिलीव करके भी पा सकते हैं और एक गॉड में मानते हो तभी भी पा सकते हैं। तो वो ये एक तो ये रिलीजन है। दूसरा रिलीजन है कि एक तरह का आ, उनका बहुत ही इंस्टीट्यूशनलाइज स्ट्रक्चर हो, ब्यूरोक्रेटाइज स्ट्रक्चर हो, आ, एक इंटेलेक्चुअल डॉक्ट्रिन बन जाए और डीमार्केटेड बाउंड्रीज हों एक और दूसरे रिलीजन में, जो एक दूसरे को अपना राइवल समझें, कंपीट करें और एक एक, तर, एक तरह से एक दुश्मनी उनमें हो। ये भी कुछ रिलीजन में हो जाता है, ये भी रिलीजन को माना जाता है। तो वो चाहते थे कि ये दोनों ही रिलीजन से स्टेट अलग हो, लेकिन पहले रिलीजन से वो स्टेट उसकी वैल्यू से नरिशमेंट ले आ, कि यही बेसिक उनकी बात है। तो अगर हम लोगों के अंदर कास्टिज्म है या हम लोग अपनी विमेन को बुरी तरह ट्रीट कर रहे हैं रिलीजन के कारण, या रिलीजन के जो हमारे रिलीजन के अंदर जितने भी बिगट्स हैं, जितने भी फनाटिक लोग हैं, कट्टरवादी हैं, वो हमारे रिलीजन को लेके उस पर कब्ज़ा कर लें और हम लोगों को अपने ही रिलीजन के अंदर जितनी भी चीज़ें हो रही हैं उसमें पार्टिसिपेट करने के लिए वंचित करें, तो स्टेट को हमारी मदद करनी चाहिए उस रिलीजन के ख़िलाफ़। हमारी स्वतंत्रता, हमारी समता जहाँ पर वो ख़तरे में आती है रिलीजन के द्वारा, तो वो स्टेट जो है उसमें उसको कुछ करना पड़ेगा। तो ये उनका कॉम्प्लिकेटेड व्यू था Secularism का।
ये जो Secularism उन्होंने इंट्रोड्यूस किया था इंडिया में, ये काफ़ी हद तक वेस्टर्न थिंकिंग से इन्फ्लुएंस थी और ये उनका क्रिटिसिज्म माना जाता है और इसीलिए बोला जाता है कि इसको इंडियन पब्लिक ने एक्सेप्ट नहीं किया। तो आप हमें बताइए कि ये ऐसा क्यों सोचा जाता है?
अगर आप अमेरिकन Secularism देखें तो उसमें चर्च और स्टेट, चर्च तो रिलीजन का इंस्टीट्यूशन है और स्टेट नॉन रिलीजियस इंस्टीट्यूशन है, तो उनमें इतना अलग, अलग वो बिल्कुल अलग अलग थे। कोई भी किसी चीज़ तरह से किसी को इन्फ्लुएंस नहीं कर सकता। लेकिन जैसे मैंने यहाँ बताया, हमारा हमारे संविधान में और नेहरू जी का और अंबेडकर जी दोनों ने और भी बहुत सारे लोग सबने मिलके जो हमारा जिसकी स्थापना करी, जिस Secularism की स्थापना करी, उस Secularism के अंदर हम लोग इस तरह के अलगाव को इंकरेज नहीं करते। हम रिलीजन की अच्छी चीज़ों से इन्फ्लुएंस भी होते हैं और जो रिलीजन की बुरी चीज़ है उसमें स्टेट इंटरफेयर करे उसको हम कहते हैं कि ठीक है। अगर ये नहीं होता तो हम यूनिफॉर्म सिविल कोड की बात नहीं करते कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर, हम अनटचेबिलिटी को बैन नहीं करते, हम जितने भी टेम्पल्स खुले हुए हैं, ये अमेरिका में पॉसिबल नहीं है। अगर अमेरिका में किसी भी रिलीजियस कम्युनिटी के अंदर कुछ बुरी चीज़ चल रही है तो स्टेट कहता है कि वो हम हम इसमें कुछ नहीं कर सकते। लेकिन हमारा तो पूरी जो हमारा जो पूरा संदर्भ है उसके अंदर चर्च तो है नहीं, तो रिलीजन क्या है और सोशल चीज़ क्या है उसमें ज़्यादा अंतर भी नहीं है। तो अनटचेबिलिटी क्या रिलीजियस है या रिलीजियसली ग्राउंडेड है? आप लोगों को कह रहे हैं कि आप इस कुएं का पानी नहीं पी सकते, ऐसे आप फॉर्मर अनटचेबल्स को ये बोलते थे, तो क्या ये ब्राह्मणवाद है, एक तरह का रिलीजन है या एक सोशल कस्टम है? इसको कहना आसान नहीं है। तो आप इसके अंदर हम स्टेट ने तो उनको बैन कर दिया। अब आ, महिलाओं के साथ अगर कोई अत्याचार हो रहा है तो जो जो भी लॉज हैं जो कि जेंडर जस्ट नहीं है, उन लॉज को चेंज करना ये हमारी directive principles of state policy में है। तो वो तो रिलीजन के अंदर आप उसमें दखल दखल अंदाज करेंगे। तो ये हम लोगों के ये वेस्टर्न नोशन से बिल्कुल अलग है। वेस्टर्न नोशन में एक तो ये है जैसे मैंने बताया कि आप अलग अलग हो जाएं, दूसरा ये है जो फ्रांस में है कि स्टेट जो है वो तो रिलीजन में इंटरफेयर कर सकता है, लेकिन हम लोग स्टेट रिलीजन को रिकग्नाइज नहीं कर सकता।
स्टेट रिलीजन को मदद नहीं कर सकता, ये ये फ्रांस में ऐसा आ, माना जाता है। तो हम लोग तो रिलीजन को मदद भी करते हैं। अगर रिलीजन, हर रिलीजन के, चाहे वो हिंदू हो चाहे मुसलमान हो, मुसलमान और क्रिश्चियन और जैन वगैरह तो राइट है कि आप अपने एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस को बनाएं और उसको मेंटेन करें और स्टेट उसमें मदद भी करेगा, फाइनेंशियल मदद भी करेगा। तो ये चीज़ जो है ये फ्रांस में नहीं हो सकती, मतलब कानूनन तौर पर। ऐसे तो होता रहता है वहाँ पर भी, लेकिन कानूनन तौर पर नहीं हो सकता। तो ना तो ये फ्रांस से मिला जुला है, ना हम लोग एंटी रिलीजियस नहीं हैं, ना ये अमेरिका जैसा है कि बिल्कुल हम किसी रिलीजन में इंटरफेयर कर ही नहीं सकते, ऐसा नहीं है। हमने एक अपना एक अपना नया Secularism बनाया है। नेहरू ने ये नहीं करा कि ले लो जो मर्जी है, वेस्टर्न, फ्रांस, अमेरिका, यूरोप, ऐसा नहीं। उन्होंने अपनी जो संदर्भ है, अपनी जो हमारा आ, हमारे जो अपनी इंटरनल कल्चरल कॉन्टेक्स्ट है, उसको ध्यान रखते हुए उन्होंने अपना एक कंसेप्शन बनाया कि हमारा Secularism क्या हो सकता है। वो सोचते थे Secularism, वो कहा उन्होंने अपने कई पत्रों में बोला कि Secularism को मानता हूँ कि वो Secularism है जो कास्टिज्म के ख़िलाफ़ है। अब ये वेस्ट में तो कास्टिज्म है ही नहीं, कास्ट नाम का इंस्टीट्यूशन ही नहीं है। वहाँ अपनी तरह की इनइक्वालिटीज़ हैं लेकिन कास्ट तो नहीं है। तो उनका तो Secularism कास्ट के ख़िलाफ़, ये तो बिल्कुल ही इंडियन है। तो ये कहना कि नेहरू का पूरा Secularism जो है ये एक वेस्टर्न आइडिया था, वो बिल्कुल ठीक नहीं है, क्योंकि नेहरू रिलीजन के ख़िलाफ़ नहीं थे।
ये जो पिछले सत्तर सालों में जो देश जब बना, आज़ादी प्राप्त हुई, उस वक्त नेहरू जी और सारे तमाम लोगों ने जो जिस बुनियाद पे देश को बनाया, क्या उस राह पे देश चल रहा है?
कहाँ चल रहा है? तो सब जानते हैं कि नहीं चल रहा। बहुत चीज़ों में हम लोगों ने तरक्की भी करी है, ऐसा नहीं है। जैसे कि पिछले सत्तर साल में जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन था उसकी बुनियाद पे ही अगर आप देखें तो एक तरह से हर व्यक्ति में एक आत्मसम्मान पैदा हुआ है कि हम भी कुछ हैं, हम बराबर, बराबरी, अच्छी तरह से बराबरी, इसका जो आत्मसम्मान है ये पैदा हुआ है। चाहे वो पिछली जाति का हो, चाहे वो महिलाएं हों, चाहे वो आ, किसी दूसरे मतलब जो माइनॉरिटी रिलीजन के लोग हों, उन सब में ये आत्मसम्मान की फीलिंग आई है, कॉन्स्टिट्यूशन ने दी है। लेकिन गड़बड़ क्या हुई है, एक तरह से उसी डेमोक्रेसी में, उसी स्टेट के अंदर पक्षपात भी है।
और उसी ने हमको मतलब कुछ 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 चीज़ें आपको इलेक्टोरल एडवांटेज देती हैं जो कि बहुत भद्दी हैं, उस पक्षपात का ही वो चीज़ बढ़ गई है। और सबसे बड़ी बात तो यह है कि अपने अपने स्वार्थ के लिए, चाहे वो निजी स्वार्थ हो, चाहे वो पार्टी का स्वार्थ हो, चाहे वो अपनी विचारधारा का स्वार्थ हो, उस स्वार्थ के लिए जितने भी हमने इंस्टीट्यूशंस बनाए हैं जो नेहरू जी की बहुत बड़ी देन थे, जितने भी हमारे financial, economic, political, legal institutions हैं, ये सारे इंस्टीट्यूशंस जो हैं नेहरू जी ने इम्पार्शली सब सिटीजन्स के लिए वर्क करना इनके लिए इनका धर्म बताया और उनको उन्होंने इनकी नींव डाली। वो सारे इंस्टीट्यूशंस आज बहुत बुरी तरह से हिले हुए हैं हर जगह। यही हमारे को, इसीलिए मैं कहूँगा कि हम जो नेहरू जी ने जो हमारे को दिशा दी थी उस दिशा से हम बहुत अलग चले गए हैं। नेहरू हमेशा पार्लियामेंट में पहुँचते थे, आज देखिए क्या है, पार्लियामेंट क्या बना हुआ है। तो अगर पार्लियामेंट जहाँ पर सबसे ज़्यादा कॉन्फ्लिक्ट का आर्टिकुलेशन होगा और कॉन्फ्लिक्ट को रिजॉल्व करने के तरीके उस पार्लियामेंट में ही हम लोगों को सोचना होगा कि किस तरह से हम और क्या पॉलिसी बनेगी, उसको रेटिफाई करना होगा। अगर ये पूरा का पूरा आपका पार्लियामेंट में ही कुछ नहीं होता और उसको डिस्ट्रॉय कर देते हैं आप, तो आपके देश की प्रॉब्लम बढ़ती जाएंगी।
सर, नेहरू का पर्सनैलिटी एक कल्ट पर्सनैलिटी माना जाता है, खास करके उनके जितने भी डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशन कहिए, Secularism कहिए या फिर सोशलिज्म कहिए, लेकिन आज के डेट पे उनका जो जितना भी लेगेसी था सारा, जैसा आपने भी कहा, सारा खतरे में है, खास करके उनका Secularism, उनका सेकुलर लेगेसी। तो इस बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, एक बात तो ये है कि जो Congress ने नेहरू को जन्मा पॉलिटिकली और जिस Congress को नेहरू ने आ, उसको आ, आ, उसकी रखवाली करी, जिसके वो माली बने, आ, वो Congress अब वो Congress तो नहीं है। नेहरू की जो छवि में बहुत ज़्यादा एक अंतर आया है, वो इस वजह से आया है कि नेहरू ने कोई इंदिरा गांधी को अपना उत्तरदायित्व नहीं बनाया था। नेहरू जो तो मर गए थे चौंसठ के अंदर, उसके बाद गुलजारी लाल नंदा आए थोड़ी देर के लिए, फिर लाल बहादुर शास्त्री बने, पर लाल बहादुर शास्त्री खुद ही चल बसे उन्नीस सौ छियासठ में। उसके बाद इंदिरा गांधी को Congress ने सेलेक्ट किया। तो वो ये लोग भूल जाते हैं कि नेहरू ने कोई अपनी डायनेस्टी नहीं बनाई, लेकिन उसके बाद इंदिरा गांधी आई और उनने एक डायनेस्टी शुरू करी। जो पॉलिटिकल डायनेस्टी और Congress की खुद की पॉलिटिकल मोरालिटी में जो डाउनफॉल आया है, उसकी वजह से नेहरू जी का भी नाम बदनाम हुआ है। अगर आप एक डिस्टेंस लें तो आपको पता है कि हर हर पॉलिटिकल पार्टी में, हर बिजनेस में, हर जगह फिल्म के अंदर, हर जगह अपने बेटे, बेटी, भाई, रिश्तेदार, वो सब के सब वहाँ पर पहुँचे होते हैं। लेकिन बीच बीच में अभी Congress प्रेसिडेंट ही सारे वक्त कोई मिसेस गांधी का ही तो नहीं थे। मिसेस गांधी के बाद राजीव गांधी आए उन स्थिति में जब मिसेस गांधी का असैसिनेशन हुआ था। उसके बाद तो वीपी सिंह आए, फिर जनता के बीच में इमरजेंसी के बाद जनता आई थी, तो तरह तरह के लोग आ चुके हैं। नरसिम्हा राव बने, कोई ये नहीं है कि एक डायनेस्टी ही चल रही है यहाँ पर, बीच में अटल बिहारी वाजपेयी जी भी थे, तो तरह तरह से और भी चेंजेस हुए हैं। तो लेकिन हाँ, ये ये एक जो पॉलिटिकल डायनेस्टी और Congress की खुद की पॉलिटिकल मोरालिटी में जो डाउनफॉल आया है, उसकी वजह से नेहरू जी का भी नाम बदनाम हुआ है।
सर, हमें आखिरी आखिर में ये बताया कि जो इंडियन Secularism है, इसका फ्यूचर क्या है?
तीन चीज़ें इंडियन Secularism के लिए बहुत ज़रूरी है। एक, हमारा रिलीजियस प्लूरलिज्म बना रहे। हर आपके कोई भी इंक्लिनेशन हो रिलीजियस, आपको यहाँ पर एक स्थान मिलेगा। तो वो Secularism का एक बहुत बड़ा अंग है और लॉन्ग टर्म फ्यूचर इसका बहुत अच्छा है। अभी भी ये इस ये बीच में इसको धक्के मिल रहे हैं बार बार, आजकल तो ज़रा ज़्यादा ही धक्के मिल रहे हैं, लेकिन मैं मानता हूँ कि इसका फ्यूचर है। हमारा Secularism है वो रिलीजियस प्लूरलिज्म के प्रति उसकी एक बहुत सद्भावना है और दो चीज़ों के वो खिलाफ है या तीन चीज़ों के खिलाफ है। पहला खिलाफ, जैसे मैंने बोला कि कास्ट इनइक्वालिटीज़, जातिवाद, कास्ट इनइक्वालिटीज़, कास्ट हायरार्की, जिसको हम कास्ट सिस्टम कहते हैं, वो सब उसके खिलाफ Secularism है। क्योंकि Secularism मानता है कि हर बंद हर शख्स को बराबर का दर्जा मिले, चाहे वो महिला हो, चाहे वो आ, आ, चाहे वो पुरुष हो और किसी भी धर्म से जुड़ी हुई हो। कट्टरवाद की सोच जो है वो हमेशा बहुत ही नैरो होती है, वो उस रिलीजन को लॉन्ग टर्म में ख़त्म कर देगी। तो अगर हम रिलीजन को रिस्पेक्ट करते हैं तो हमें कट्टरवाद के ख़िलाफ़ तो आवाज़ उठानी ही पड़ेगी, चाहे वो हिंदू में हो, चाहे वो मुसलमान में, चाहे वो क्रिश्चियन में, चाहे वो बौद्ध में। तो ये मूवमेंट्स जो हैं हमारी कास्टिज़म के ख़िलाफ़, वुमेन सप्रेशन के ख़िलाफ़, फैनेटिज्म के ख़िलाफ़, ये मूवमेंट बढ़ेंगी। तो अगर ये मूवमेंट बढ़ेंगी तो Secularism का फ्यूचर तो अच्छा है।
आपका बहुत बहुत धन्यवाद। कैमरामैन विजेंद्र शर्मा और फ्रैंकलिन रोंगपुर के साथ महिबुल हक़।